नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Arogya Gyan में। दोस्तों, आज की वीडियो किस टॉपिक के ऊपर है वो तो आप थंबनेल देखकर जान ही गए होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं anjeer ke fayde के बारे में। अंजीर एक प्रकार का सूखा मेवा होता है जो कि अंजीर के फल से तैयार किया जाता है। इसको इंग्लिश में fig कहा जाता है और ये स्वाद में बहुत ही टेस्टी होता है, खाने में ये काफ़ी मीठा होता है। अंजीर का सेवन हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और इसको भिगोकर खाना और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में फाइबर और विटामिन्स पाए जाते हैं। अंजीर को खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसको कैसे खाया जाए और क्या इसके कोई नुकसान भी हैं, ये सब मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
Subscribe करें हमारे चैनल Arogya Gyan को और साथ ही इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ नए वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
दोस्तों, अंजीर का सेवन हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, खासकर पेट संबंधी रोगों की प्रॉब्लम में ये बहुत लाभकारी है और इसके अलावा ये बॉडी में weakness दूर करने में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अंजीर में vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin K और calcium, iron, magnesium, potassium, zinc, copper, manganese जैसे बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये स्वाद में काफ़ी मीठी होती है, काफ़ी टेस्टी होती है और इसको आप भिगोकर खाएं तो ज़्यादा अच्छा है। ऐसे भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसमें नेचुरल शुगर बहुत होता है, इसलिए खाने में ये काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी मीठा लगता है और सेहत के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। जानते हैं इसको सेवन करने से हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अंजीर का सेवन हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप constipation, पाइल्स, गैस, एसिडिटी जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं और अपने पाचन तंत्र को मजबूत बनाना चाहते हैं तो ऐसे में आपको अंजीर के सेवन से बहुत ही फ़ायदा होगा। रात को सोने से पहले अंजीर को भिगो दें पानी में डालकर और सुबह उठकर उसे खाली पेट खाएं और उसका पानी भी साथ में आप पी लें, जिससे आपको पेट संबंधी प्रॉब्लम में बहुत ही फ़ायदा होगा। अपनी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए भी आप अंजीर का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि अंजीर में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम जैसे तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो हड्डियों को मजबूत बनाने में काम करते हैं। इसके लिए आप अंजीर का सेवन रात को दूध में उबालकर करें, जिससे आपकी हड्डियां तो मजबूत बनेंगी ही और बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी भी दूर होगी। सर्दी जुकाम से भी राहत दिलाने का काम अंजीर कर सकती है। पानी में चार से पाँच अंजीर डालकर उसे उबाल लें, फिर इसके पानी को छानकर पिएं। सुबह शाम इस पानी को पीने से आपको जुकाम में लाभ होगा। रोज़ाना दो से चार अंजीर खाने से शरीर में बल और ताकत की वृद्धि होती है, कमजोरी दूर होती है। यह शरीर में खून की वृद्धि करती है, जिससे आपकी थकावट की समस्या दूर करने में ये मदद करेगी।
जो लोग अस्थमा से परेशान हैं उनके लिए भी अंजीर काफ़ी फ़ायदेमंद है। दो से चार अंजीर दूध के साथ खाने से अस्थमा में फ़ायदा होता है। हाई बीपी की प्रॉब्लम में भी अंजीर का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रहती है, उन लोगों को रात भर भिगोकर सुबह अंजीर का सेवन करना चाहिए, जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। दिल के लिए भी अंजीर का सेवन फ़ायदेमंद है। अंजीर का सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम होता है, इसलिए ये हमारी हार्ट के हेल्थ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। अंजीर में विटामिन सी भी पाया जाता है और इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल गुण भी पाए जाते हैं, इसलिए ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम के लिए काफ़ी अच्छी है। अगर आप अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो भी आप अंजीर का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे अंजीर के सभी मुख्य फ़ायदे और अब बात करते हैं हम इसके नुकसान के बारे में। जान लेते हैं क्या इसे खाने से हमें कोई नुकसान भी हो सकता है। अगर अंजीर का सेवन नियमित मात्रा में किया जाए तो इसका कोई भी नुकसान नहीं है। अगर आप इसका सेवन अधिक मात्रा में करेंगे तो आपको इससे कुछ ना कुछ नुकसान हो सकता है। अगर आप इसका सेवन अधिक मात्रा में करते हैं तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में मीठा होता है। अगर आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो आप अंजीर का सेवन करें, इसमें आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको लो बीपी की प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से सलाह लेकर इसका सेवन करें, क्योंकि अंजीर ब्लड प्रेशर को लो कर देती है। ज़्यादा अंजीर का सेवन करने से आपको पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है या फिर आपको डायरिया भी हो सकता है। इसका सेवन करने से पहले बस आप इस बात का ध्यान रखें कि आप इसका अधिक सेवन ना करें, नियमित मात्रा में लें तो ये आपको फ़ायदा देगी। रोज़ाना दो से चार अंजीर का सेवन आपको करना चाहिए, इतनी मात्रा इसकी सही है। इसको आप कभी भी ले सकते हैं, सुबह या शाम, लेकिन सुबह का समय इसको लेने का बिल्कुल सही समय है। अगर आप इसको दूध के साथ ले रहे हैं तो आप इसको रात के समय ले सकते हैं। अगर आप इसको पानी में भिगोकर खा रहे हैं तो सुबह खाली पेट खाना सही है। सुबह खाली पेट भिगोकर खाने से इसकी तासीर ठंडी हो जाती है, इसलिए ये गर्मियों में बहुत फ़ायदेमंद है। सर्दियों में भी आप इसको भिगोकर खा सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। अगर आप इससे पूरा लाभ लेना चाहते हैं तो आप इसको खाने के बाद एक घंटे तक खाली पेट ही रहें। तो दोस्तों ये थी इसकी सेवन की सही विधि। दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। बहुत से लोग वीडियो देखकर चले जाते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।